Hello guys, welcome to net JRF with Aditi. मैं अदिति आप लोगों के लिए एक और रिवीजन वीडियो लेकर आप लोगों के सामने आई हूं और आज के दिन हम रिवाइज करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है आप लोगों के पेपर वन कंप्यूटर से रिलेटेड, यानी कि आईसीटी से रिलेटेड आप लोगों का ये टॉपिक रहने वाला है। और एक टॉपिक जो आप लोगों के एग्जाम में काफी आता है वो है आपका नंबर सिस्टम। तो नंबर सिस्टम में किस किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, किस तरीके से आप उन्हें जल्दी से सॉल्व कर सकते हो, इन सभी का ट्रिक इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को समझाने वाली हूँ with of course the reference of previous year question जो कि 2021 के अंदर आया था। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और भी प्लेलिस्ट पे मैंने बहुत सारे ट्रिक वीडियोस और इंपॉर्टेंट वीडियोस बनाए हैं अभी तक पेपर वन के, पेपर टू के भी, और वीडियोस कंप्यूटर साइंस के लेकर मैं आप लोगों के सामने आती रहूंगी। तो चैनल को सब्सक्राइब जल्दी से कर लीजिएगा और जितने भी लोग हैं जिनको अच्छा लगता है वीडियो वो लाइक करके शेयर जरूर करिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि आपके लिए ट्रिक्स कैसी रहती हैं, कितनी हेल्पफुल रहती हैं। तो ये सारी चीज़ों से मुझे बड़ा मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं without wasting any further time. हम लोग बात करने वाले हैं आज तीन ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में जिन पर आप लोगों के एग्जाम में सबसे ज्यादा क्वेश्चन बनता है। That is binary से decimal conversion और decimal se binary conversion. सबसे पहले तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही आप लोगों का एग्जाम में पूछा जाता है। Then आता है कि Binary या डेसिमल के अंदर आपको पॉइंट्स वाले नंबर दे दिए जाते हैं। पॉइंट्स वाले नंबर से मेरा मतलब ये है कि डेसिमल वैल्यूज दे दी जाती है। जैसे फॉर एग्जांपल, अभी मैं एग्जांपल और भी दिखाऊंगी, बट 39.1 अगर ये लिखा है तो इसको किस तरीके से हम कन्वर्ट कर सकते हैं Binary के अंदर, क्योंकि ये वाला पार्ट तो हमको आता है, होल पार्ट जिसको बोलते हैं, बट ये जो डेसिमल पार्ट होता है, ये जो पॉइंट्स वाला पार्ट होता है, इसको किस तरीके से कन्वर्ट करते हैं ये भी हम लोगों के एग्जाम में आता है। और सबसे इंपॉर्टेंट जो मुझे लगता है सबसे फेमस भी है और सबसे कम बच्चों को जो आता है वो है नेगेटिव नंबर को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। जिनका paper two computer science of course उनको तो ये सारी चीजें आती ही है, उनके लिए भी काम की है, बट जितने बच्चे हैं जो आईसीटी को नहीं समझ पा रहे हैं या जिनको लगता है कि डिफिकल्ट है, तो मैं ये तीन चीजें आपको इस वीडियो में सिखाने वाली हूँ जो बहुत ही जल्दी आप लोग सॉल्व भी कर सकते हो और अपने दो नंबर इंश्योर कर सकते हो। तो चलिए विदाउट एनी फर्दर do हम लोग आते हैं टाइप्स पर। तो सबसे पहले Binary से decimal conversion मैं आप लोगों को सिखाने वाली हूँ। यानी कि आप सब लोग जानते हो कि Binary का बेस होता है टू और डेसिमल का बेस होता है टेन। इसी तरीके से नंबर सिस्टम में हम ऑक्टल और हेक्साडेसिमल भी पढ़ते हैं जिसका बेस एट और बेस सिक्सटीन होता है रिस्पेक्टिवली। बट सबसे ज्यादा क्वेश्चन आपके कन्वर्जन से कहां से आते हैं, Binary decimal, decimal binary से। तो देखिए जैसे फॉर एग्जाम्पल आप लोगों के सामने मैंने एक फॉर एग्जाम्पल Binary नंबर लिया हुआ है। अगर मैं आप लोगों से बोलूँ कि इसे डेसिमल में आपको कन्वर्ट करना है तो सबसे पहली बात तो आपको ये समझना होगा कि ये सारी जो चीजें हैं ये है डिजिटल लॉजिक। और डिजिटल लॉजिक का मतलब ये है कि ये आप लोगों के जीरो या फिर वन लॉजिक में चलता है, Binary लॉजिक में चलता है, जो कि दो ही वैल्यू ले सकता है, या तो जीरो या फिर वन।
बट ये जो सारी चीजें हैं इनके लिए हम लोग टू की पावर यूज करते हैं in order to represent a bigger number. जैसे कि नंबर सिस्टम्स में हम लोग यूज करते हैं, किसी भी एक डेसिमल वैल्यू को भी हम टेन की पावर में डिनोट करते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बोलूँ वन हंड्रेड एंड थर्टी वन, तो इसका मतलब क्या है, वन जो है वो आपका यूनिट डिजिट है, थ्री जो है वो आपका टेंस है, और हंड्रेड जो है, सॉरी जो वन है वो हंड्रेड डिजिट है, इसीलिए वन हंड्रेड एंड थर्टी वन हम बोलते हैं। बिल्कुल वैसे ही कंप्यूटर की भाषा में हम टू की पावर्स के अंदर चलते हैं। जैसे वहां पे टेन की पावर जीरो, टेन की पावर वन, टेन की पावर टू होता है, बिल्कुल वहां पे ये लॉजिक यहाँ लगा देना है आपको। मेरा मतलब है कंप्यूटर को समझ में आती है सिर्फ दो की भाषा, तो हमको जो भी रिप्रेजेंटेशन करना है वो करना है दो की ही भाषा में। एक चीज याद रखिएगा, मैंने ट्रिक आप लोगों के लिए बता रखी है, आपको कभी भी कंफ्यूजन हो तो कभी भूलिएगा नहीं, जब भी हम छोटे बेस से बड़े बेस के अंदर जाते हैं, आप देख सकते हैं टू एक छोटा बेस है, टेन एक बड़ा बेस है। जब भी छोटे बेस से बड़े बेस के ऊपर जाना है तो हमेशा पावर वाला मेथड चाहिए, क्यों इसको पावर चाहिए तभी जाके तो ये बड़े बेस में जा सकता है। और वो पावर कैसे, आप लोगों को इंडिविजुअल डिजिट्स की इंडिविजुअल डिजिट्स की टू की पावर यहाँ पर रिप्रेजेंट करनी होती है और उसके बाद आप लोगों को उनकी वैल्यूज लिखनी होती है। और ये टू की पावर्स कैसे, टू की पावर जीरो से हम हमेशा राइट से लेफ्ट की तरफ जाएंगे, टू की पावर वन इसको बोल सकते हैं, टू की पावर टू इसको बोल सकते हैं, टू की पावर थ्री, टू की पावर फोर, टू की पावर फाइव, टू की पावर छह और टू की पावर सेवन। हमने इस तरीके से ले लिया। मैंने बड़ा एग्जाम्पल चला के लिया सो that सारे डाउट्स आप लोगों के एक बारी में आ जाए। अब यहाँ पर मैंने क्या कर दिया है, टू की पावर्स में इनको रिप्रेजेंट कर दिया है। अब टू की पावर्स के बाद में आपको करना क्या है, जहां जहां पर आप लोगों को वन दिख रहा है, जहां जहां पर भी आपको वन दिख रहा है, आप वो वैल्यूज को ऐड कर दीजिए, बाकी सबको छोड़ दीजिए। यानी आपको दिख रहा है टू की पावर वन पर, तो टू की पावर वन प्लस क्या करना है, आपको दिख रहा है टू की पावर टू पर, तो टू की पावर टू ऐड करनी है। आपको दिख रहा है टू की पावर थ्री पर, तो टू की पावर थ्री, जहां जहां पर वन है केवल वही ले रही हूं। फिर आप लोगों को दिख रहा है टू की पावर सिक्स पर, और फिर आपको दिख रहा है टू की पावर सेवन पर। होपफुली आपको समझ में आ गया होगा, मैंने और कुछ नहीं किया, जहां जहां पर वन है वो वैल्यूज उठाई है और उनको मैं क्या करने वाली हूँ, ऐड। टू की पावर वन टू होती है, टू की पावर टू फोर होती है, ये आप लोगों का एट हो जाएगा। टू की पावर सिक्स जो है वो आप लोगों की सिक्सटी फोर होती है और टू की पावर सेवन जो है वो होती है आपकी वन ट्वेंटी एट। अब वन ट्वेंटी एट के अंदर सिक्सटी फोर के अंदर एट के अंदर टू के अंदर फोर, बस यही ऐड करना है, यही आपका फाइनल आंसर है। यानी कि आठ और दो दस और एक चौदह, चौदह के अंदर और चार ऐड कर दीजिए तो आपका हो जाएगा अट्ठारह, ठीक है। अट्ठारह के अंदर और आप लोग वैल्यू ऐड कर दीजिए दो, तो आ जाएगा आप लोगों का बीस, बीस के अंदर और साठ ऐड कर दीजिए तो आ जाएगा अस्सी, अस्सी के अंदर आप ऐड कर दीजिए वन ट्वेंटी सिक्स, तो एटी प्लस वन ट्वेंटी सिक्स आप करेंगे तो ये आप लोगों का आ जाएगा दो सौ छह और यही आप लोगों का करेक्ट आंसर है। ठीक है जी। हो सकता है कैलकुलेशन थोड़ी सी आप लोगों को लग रही हो, बट ऐसा नहीं है, समी करना है और ये चीज तो आप लोगों को आती ही होगी। ठीक है, थोड़ा ध्यान रख लीजिएगा कैलकुलेशन मिस्टेक का, बस बाकी और कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। जिसको समझ में आ गया है वो जरूर प्रैक्टिस करिएगा, प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी मैं आपको देने वाली हूँ। याद आपको सिर्फ इतना रखना है, जहां पर वन है जहां पर वन है किसके अंदर, Binary नंबर के अंदर, उसकी पावर को ऐड करना है बस। जीरो को एज इट इज छोड़ दीजिए, सिर्फ पावर को ऐड करना है। और पावर कहां लगेगी, जब छोटे बेस से बड़े बेस में जाना है। इसी तरीके से आइए हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है आप लोगों का कि अगर मैं बोलूं कि डेसिमल नंबर है कोई और उसको Binary में कन्वर्ट करना है। अब डेसिमल नंबर जो पावर टेन में होता है, यानी कि बेस टेन या रेडियक्स टेन के अंदर लिखा होता है, इसको अगर Binary में कन्वर्ट करना है तो क्या करेंगे, यानी मैं आप लोगों को बोल रही हूँ इस नंबर को आपको छोटे नंबर में लेके जाना है, छोटे नंबर के अंदर, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, ये यहाँ पर हम लोग सीखने वाले हैं। तो देखिए बड़े से, राइट, बड़े से मुझे छोटे की तरफ जाना है, बड़े से मुझे छोटे की तरफ जाना है। जब भी मुझे बड़े से छोटे की तरफ जाना होता है तो ऑब्वियस सी बात है मुझे इसके पार्ट्स करने पड़ेंगे, क्योंकि देखो छोटे से बड़े जाने में तो छोटे को पावर दो, और बड़े से छोटे जाने में छोट बड़े जो, जो आप लोगों का बड़ा है उसको छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड करो। तो यानी कि आपका ट्रिक ये है कि इसमें आप लोगों को यूज करना है एलसीएम वाला मेथड, यानी कि बड़े से जब छोटे बेस में जाना है तो एलसीएम वाला मेथड आप लोगों को यहाँ पर यूज करना होने वाला है, राइट। तो चीज हमको करनी क्या है, आप लोगों को लेना एक नंबर जिस बेस में हमको जाना है, जैसे कि बेस टू में हमको जाना था, और हमको जिस वैल्यू को लेके जाना है उस वैल्यू से हम उसका एलसीएम ले लेंगे। तो टू से आप टू फिफ्टी वन का एलसीएम ले लीजिए और वही आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। आप इसको पूरा सॉल्व करेंगे तो आप लोगों के पास में आने वाला है, जैसे कि टू में वन टाइम्स टू टाइम्स चला जाएगा, बचेगा आप लोगों के पास में इलेवन, तो फाइव टाइम्स और रिमाइंडर बचेगा आप लोगों के पास में वन। सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर है रिमाइंडर का ध्यान रखना, और हर बार आपको रिमाइंडर लिखना ही लिखना है। कुछ भी नहीं कर रही हूँ, टू टाइम्स तो ट्वेल्व टाइम्स सिक्स चला जाएगा, ये टू टाइम्स रिमाइंडर अगेन बचेगा वन, then again to three और वन, रिमाइंडर बचेगा आप लोगों के पास में जीरो इस बार, ठीक है ना। टू के अंदर फिफ्टीन टाइम्स रिमाइंडर बचेगा आप लोगों का वन, टू के अंदर seven times remainder again one, two के अंदर थ्री टाइम्स रिमाइंडर वन, टू के अंदर वन टाइम्स रिमाइंडर वन। बस आपको और कहीं नहीं जाना है, बस यहां से शुरू करनी है गाड़ी और इसको उल्टा लिख देना है, वही आपका सही आंसर है। तो वन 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 यानी कि एक दो तीन चार पांच और जीरो वन वन, यही आप लोगों का करेक्ट आंसर है Binary के अंदर। यानी कि करना कुछ नहीं है, आपको जिस भी नंबर को तोड़ना है उस नंबर का एलसीएम ले लीजिए आप दो से, और एलसीएम लेने के बाद में रिमाइंडर साइड में लिखते चलिए और फिर उल्टी गाड़ी चला दीजिए। और रिमाइंडर या फिर कहाँ तक एलसीएम लेना है तो वो ऑब्वियस सी बात है, जब आप लोगों का दो से छोटी वैल्यू मिलने लग जाए यानी कि जीरो या वन मिलने लग जाए तो आपका आंसर आ जाएगा। तो बस इसी तरीके से आपको उल्टी गाड़ी चलानी है और आंसर निकालना है। एक और क्वेश्चन ट्राई करते हैं जो कि है आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, ये आप लोगों के एग्जाम के अंदर ऑलरेडी पूछा जा चुका है। तो आइए इस क्वेश्चन को सॉल्व करके देखते हैं कि क्या हमारी ये ट्रिक काम करती है। तो थर्टी नाइन का आप लोगों को एलसीएम लेना है टू से, तो टू वन टाइम्स यहां पर चला जाएगा, नाइन टाइम्स रिमाइंडर आएगा वन, टू से अगेन रिमाइंडर आप लोगों का वन, टू से फोर टाइम्स रिमाइंडर बचेगा वन, टू से टू टाइम्स रिमाइंडर बचेगा जीरो और टू से वन टाइम्स रिमाइंडर बचेगा जीरो। अब आप लोग देख सकते हैं कुछ और करना नहीं है, सिर्फ उल्टी गाड़ी चलानी है। तो one double zero triple one, यही आप लोगों का जो Binary नंबर है is representing thirty nine. अगर आप लोग चेक करना चाहे तो आप चेक भी कर सकते हैं। बेसिकली वन डबल जीरो लिखा हुआ है आप लोगों का, राइट, one double zero triple one लिखा हुआ है। अगर मैंने आप लोगों को अभी कभी कन्वर्जन सिखाया था तो टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, टू की पावर फोर और टू की पावर फाइव है। तो टू की पावर फाइव होता है थर्टी टू, प्लस कर लीजिए आप फोर, प्लस कर लीजिए आप वन और प्लस कर लीजिए आप लोग टू, ठीक है दी। तो आप लोग इसको ऐड करेंगे तो आप लोगों के पास में अगेन आ जाएगा थर्टी नाइन। तो आप इसे क्रॉस वेरीफाई भी कर सकते हो, ट्रिक बिल्कुल सेम है। बड़े से छोटे में जाना है तो छोटा लेना है उसका, यानी कि एलसीएम कर लो, और छोटे को बड़े में लेके जाना है तो उसका पावर मेथड चला लो। तो इस तरीके से आप लोग कन्वर्जन कर सकते हैं। जितने लोगों को समझ में आ गया बहुत बढ़िया बात है, लाइक करके कमेंट करना, और जितने लोगों को नहीं आया थोड़ा सा पीछे करिएगा और दोबारा से ट्रिक सीखिएगा, धीरे धीरे आराम से करिएगा, दो तीन क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे आपको आराम से ये ट्रिक आ जाएगी और हमेशा आप लोगों का आंसर सही निकलने वाला है। इसके बाद में मैं आती हूँ नेक्स्ट पर, और नेक्स्ट में करना क्या सीख रहे हैं हम लोग, नेक्स्ट में हम करना सीख रहे हैं कि अगर आपको डेसिमल के बाद की चीजें दिख जाए इस तरीके से तो हमको क्या करना होता है। यहाँ पर बिल्कुल घबराने वाली बात नहीं है, ट्रिक बिल्कुल सेम चलेगी, बस एक यहाँ पर चेंज हो जाएगा। देखो लेफ्ट वाले पार्ट को कैसे करना है ये तो अभी अभी मैंने आपको सिखाया कि आपको करना नहीं है, टू की पावर्स लेके चलनी है, टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, और इस तरीके से आप लोगों को जहां जहां पर वन मिले यानी कि टू की पावर थ्री प्लस टू की पावर टू, बस ये आप लोगों को ऐड कर लेना है, यानी कि आठ और चार, तो आपके पास में आ जाएगा बारह। यानी कि लेफ्ट वाला साइड तो आपको पता चल गया, this is nothing but twelve. But right वाले पार्ट का क्या करें, तो राइट वाले पार्ट में भी सेम ही ड्रिल चलानी है, यानी कि टू की पावर ही चढ़ानी है। बट आपको जैसे पता है कि जो पॉइंट वाले डिजिट होते हैं हमारे वो आते हैं फ्रैक्शन से, यानी कि वन अपॉन करके आते हैं, तो यहां पर टू की पावर चढ़ानी है, कैसे, वन अपॉन करके, यानी कि आप लोगों को इसे लिखना है वन अपॉन टू की पावर वन, वन अपॉन टू की पावर वन। अब ये टू की पावर जीरो क्यों नहीं लिखा, क्योंकि आपको भी पता है कि टू की पावर जीरो अपॉन के अंदर हम लोग सॉल्व नहीं करते, या बेसिकली मैं यहाँ पर लिखना चाह रही हूँ टू की पावर माइनस वन, टू की पावर माइनस टू, टू की पावर माइनस थ्री, क्योंकि यहाँ पर पॉजिटिव चलता है और यहाँ पर नेगेटिव। टू की पावर माइनस वन को मैंने वन अपॉन टू की पावर वन लिख दिया है। इसी तरीके से इसको वन अपॉन टू की पावर टू लिख दूंगी, इसको लिख दूंगी वन अपॉन टू की power three, which is nothing but one upon two की पावर one, that is one upon two, zero point five ये हो जाएगा। इसको लिखेंगे one upon four, zero point two five हो जाएगा। इसको हम लिखेंगे वन अपॉन एट, जिसको हम लिख सकते हैं जीरो पॉइंट वन टू फाइव। अगर अब आप लोग देखो तो यहाँ पर और कुछ कर नहीं रही हूँ, जैसे वहां पर हर बार दो से मल्टीप्लाई करती जा रही थी, टू की पावर जीरो, फिर टू की पावर वन, फिर टू की पावर टू, फिर टू की पावर थ्री। यहाँ पर मैं और कुछ नहीं कर रही हूँ, जीरो पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कर रही हूँ। तो जब फ्रैक्शनल पार्ट पे बात करती हूँ, पॉइंट्स वाले की बात करती हूँ, तो आपको टू की पावर चढ़ानी तो है, वन से स्टार्ट करनी है, पर वन अपॉन में कर दीजिएगा, आपका आंसर निकल जाएगा। अब भले कितना बड़ा आप लोगों का सम आ जाए, प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब यहाँ पर करना क्या है, सेम चीज जैसे मैंने बोला, जहां जहां पर वन है उसकी पावर को ऐड कर दो, बाकी सबको छोड़ दो। अब आपके पास में है 0.125 पर और आपके पास में है 0.500 पर, तो यहां पर आप लोगों के पास में आ जाएगा 0.625, यानी twelve point zero sorry twelve point six two five. यही आप लोगों का करेक्ट आंसर यहाँ पर डेसिमल में आने वाला है। सो, बिल्कुल सेम ट्रिक और कुछ भी नहीं करना है, सेम चीज अप्लाइज इधर। अब भाई 22 को कैसे करना है ये आपका होमवर्क है, आप सब जानते हैं, एलसीएम लेना है और कुछ भी नहीं करना है। बट नई बात जो हम यहाँ पर सीखने वाले हैं वो ये है कि 125 का क्या करें, पर ये 125 नहीं है, ध्यान रखिए तो ये 0.125 है और 0.125 के लिए मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए कि किस तरीके से इनको Binary में लिखा जा सकता है। अब देखो, क्योंकि मैंने अभी आपको ये सारी चीजें समझाई है तो बहुत आसानी से समझ में आ गया होगा कि ये और कुछ नहीं पर 0.001 होगा। अब 0.001 क्यों होगा, इसलिए होगा कि आप इसको लिखेंगे टू की पावर वन, वन अपॉन, इसको लिखेंगे वन अपॉन टू की पावर टू, इसको लिखेंगे वन अपॉन टू की पावर थ्री, टू की पावर थ्री यानी कि वन अपॉन एट, और वो कितना होता है जीरो पॉइंट वन टू फाइव होता है। वही हमें चाहिए, वही हमें चाहिए। तो ये आप लोगों को पता है कि कैसे आएगा वन टू फाइव। बट मैम ऐसे तो चलो अभी तो दिख गया और हम लोगों ने अभी अभी जस्ट सॉल्व किया था तो पता चल गया। What if कोई रैंडम सा नंबर आ गया, पॉइंट सिक्स टू फाइव आ गया, पॉइंट सेवन एट आ गया, कुछ भी आ गया, तो कैसे करेंगे? तो सबसे आसान तरीका इसका क्या है, आप लोगों को यहाँ पर चढ़ानी है टू की पावर्स, और टू की पावर्स को आपको याद करना पड़ेगा, तब जाके आपका बन जाएगा। या एक और मजेदार सा तरीका है जो मैं आपको बता सकती हूँ, वो क्या है कि आप इस नंबर को लीजिए पॉइंट वन टू फाइव और इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए किससे, टू से। ध्यान से देखिएगा, मैं इस नंबर को मल्टीप्लाई कर रही हूँ टू से। अब जब आप इस नंबर को टू से मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास में एक नंबर आएगा जिसमें हो सकता है कि एक तो होल पार्ट हो और एक हो फ्रैक्शनल पार्ट। जैसे कि अगर मैं आप लोगों को यहाँ पर बोलूँ तो यहाँ पर मल्टीप्लाई करिए तो फाइव टू ज़ा टेन, टू टू ज़ा फोर और फाइव, टू वन ज़ा टू, <clears throat> और आया कितना है जीरो पॉइंट टू फाइव जीरो ही आया है, कुछ और नहीं आया, जीरो पॉइंट टू फाइव जीरो आया है। अब इस सिचुएशन के अंदर यहाँ पर क्या आया है, यहाँ पर आया है जीरो, यानी कि जो होल पार्ट में आया है, आप होल पार्ट को एज इट इज लिख दीजिए और ये जो फ्रैक्शनल वाला पार्ट है इसको फिर से दो से मल्टीप्लाई करिए। ऐसा कब तक करना है, जितने भी डिजिट निकालने हो तब तक मल्टीप्लाई करते चलिए। आइए करके देखते हैं। तो टू जीरो ज़ा जीरो, फाइव टू ज़ा टेन, टू टू ज़ा फोर और फाइव, तो जीरो पॉइंट फाइव डबल जीरो आ गया। अगेन मैंने क्या बोला, इसको आप लिख दीजिए एज इट इज यहाँ पर और इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए फिर से दो से।
ठीक है जी। फिर आप कर लीजिए टू जीरो ज़ा जीरो, टू जीरो ज़ा जीरो, फाइव टू ज़ा टेन, और आपके डेसिमल आएंगे तीन जीरो के बाद में। अब देखिए जी, फ्रैक्शनल पार्ट में तो आया है जीरो और होल पार्ट में आया है वन, तो वन को फिर से उठा के यहाँ पर लिख दीजिए, फिर से उठा के यहाँ लिख दीजिए। और ऐसा आप लोग कर सकते हैं कब तक, जब तक यहाँ पर कुछ मिले, पर यहाँ तो कुछ मिला ही नहीं, क्यों? आप क्या मिलेगा, मल्टीप्लाई करिए इसको टू से तो आएगा जीरो, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है तो जीरो लिख दीजिए। मतलब आप लोगों का पास आंसर आ गया ना जीरो जीरो वन, जो कि मैंने अभी पहले प्रूव भी किया था कि जीरो जीरो वन ही आएगा। क्यों? क्योंकि जीरो जीरो वन होता है point one two five, hence proof कि हमारा ये तरीका बिल्कुल सही है। ऐसे आप किसी को भी कर सकते हो, हालांकि आप लोगों के एग्जाम में तो Binary से decimal, decimal se binary आता है, बट स्टिल आप किसी भी बेस से किसी भी बेस में जा सकते हो। ऑल्दो वो कभी पेपर टू की क्लास में सिखाएंगे, बट फिलहाल के लिए देखिए करना कुछ नहीं है। सभी पेपर वन वाले बच्चे, चाहे वो हिंदी से हो, हिस्ट्री से हो, सबको एक कॉमन प्रॉब्लम आती है कि डेसिमल वाले नंबर्स को कैसे करें। तो कुछ भी नहीं करना है, डेसिमल वाला पार्ट लीजिए with the decimal of course, जैसे कि पॉइंट मैंने लिया है, उसको आप टू से मल्टीप्लाई करिए, एक आएगा इसका होल पार्ट, एक आएगा इसका फ्रैक्शन पार्ट। होल पार्ट में जो भी आए उसको चुपचाप यहाँ लिख दो। अब क्योंकि टू से मल्टीप्लाई करो तो या तो जीरो आएगा या वन आएगा, ये कंफर्म है, ठीक है। और बचे हुए पार्ट को फिर से टू से मल्टीप्लाई करो। मैम ऐसा कब तक करें? भाई जब तक करते रहो जब तक या तो जीरो आ जाए या फिर आप लोगों का आंसर मैच हो जाए, तब तक आप करिए, अदरवाइज आगे मत करिए। इस तरीके से आप लोग कैसे कर सकते हो पॉइंट्स वाले डिजिट को Binary से decimal में और decimal se binary में, ये हम लोगों ने सीख लिया। अब एक और ट्रिक बचती है, छोटी सी ट्रिक है और सबसे मजेदार ट्रिक आप लोगों की है कि किसी भी नेगेटिव नंबर को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं Binary के अंदर, तो ये भी हम लोग सीख लेते हैं। पर इससे पहले कि मैं आपको ये सिखाऊं, मैं आपको एक छोटा सा बात बताना चाहती हूँ। जब हम लोग बात करते हैं कंप्यूटर के अंदर, या जब मैं बात करूंगी डिजिटल सिस्टम के अंदर, तो डिजिटल सिस्टम का ना एक लॉजिक है। क्या लॉजिक है? ये ऐसा कहते हैं कि मुझे भैया आता नहीं है, मुझे नहीं समझ में आते साइन कि माइनस है कि पॉजिटिव है, मुझे समझ में नहीं आते, तो आप तो मुझे बिट से ही बता दो कि पॉजिटिव कैसे दिखे और नेगेटिव कैसे दिखे। तो हम जब कंप्यूटर पढ़ते हैं ना, या कंप्यूटर की लैंग्वेज समझते हैं, तो वन का तो मतलब होता है जी नेगेटिव, और जीरो अगर बिट लिखा है तो इसका मतलब होता है जी पॉजिटिव। समझ में आ गया? अगर मुझे किसी भी नंबर के एक्सट्रीम लेफ्ट के अंदर, जिसको हम लोग एमएसबी भी बोलते हैं, इसके अंदर मुझे वन दिखा तो मेरे लिए ये पूरा का पूरा नंबर नेगेटिव है, ऐसा कंप्यूटर समझता है, सीपीयू समझता है। और अगर यहां पर मुझे मिल जाए जीरो तो वो नंबर मेरे लिए होता है पॉजिटिव। यानी कि वन नंबर का जो आप लोगों का प्रीफिक्स होता है वो होता है वन, और जो आपका पॉजिटिव नंबर है उसका प्रीफिक्स होता है जीरो। ये भी क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में बन सकता है, तो इसको भी ध्यान रखिएगा। अब अगर ये चीज आ गई है तो आइए इस पे आ जाते हैं। बहुत ही बेसिक सा चीज है, आपके पास में लिखा है माइनस फोर्टीन। अब मैम माइनस फोर्टीन लिखना तो हमको आता नहीं है, भाई नहीं आता, मुझे भी नहीं आता, करे क्या, पॉजिटिव फोर्टीन लिखकर देख लेते हैं। भाई माइनस नहीं आता पर पॉजिटिव तो आता है, बिल्कुल आता है। अभी अभी सीखी थी क्लास में, सबसे पहले यही चीज सीखी थी।
प्लस फोर्टीन को आपको लेके जाना है Binary में। तो देखो प्लस के लिए अलग आएगा, मैंने अभी बताया जीरो आएगा, और फोर्टीन के लिए अलग आएगा। वो कैसे निकालते हैं? वो निकालते हैं फोर्टीन का एलसीएम ले से, टू से। तो टू में सेवन टाइम्स रिमाइंडर जीरो, टू से थ्री टाइम रिमाइंडर वन, टू से वन, वन टाइम्स रिमाइंडर वन। आपके पास में क्या आ गया? आपके पास में आ गया है जी फोर्टीन। तो टू से आपने निकाल लिया एलसीएम, तो वैल्यू कितनी आई है? वन, वन, वन और जीरो। और जीरो शुरू से किसी का चल रहा है भाई, किसका चल रहा है? इस पॉजिटिव का चल रहा है, अभी बताया था। अब आप क्या करिए, आप करिए सबसे पहले इसका वंस कॉम्प्लीमेंट। क्या करेंगे जी, इसका हम करेंगे वंस कॉम्प्लीमेंट और उसके बाद में कर देंगे इसमें एक ऐड, यानी कि क्या कर देंगे टूज कॉम्प्लीमेंट। तो जब हम इस नंबर का टूज कॉम्प्लीमेंट कर देंगे तो मेरे पास में क्या आ जाएगी, मेरे पास में आ जाएगा नेगेटिव फोर्टीन। यानी कि आपको करना कुछ भी नहीं है, आपको यहाँ पर वंस कॉम्प्लीमेंट सीखना है। तो वंस कॉम्प्लीमेंट क्या होता है? वंस कॉम्प्लीमेंट बहुत ही इजी है, जीरो का बना दो वन और वन का बना दो जीरो। जहां जहां जीरो दिख रहा है वहां वहां तो कर दो वन, और जहां जहां वन दिख रहा है वहां वहां कर दो आप लोग जीरो। तो आइए करते हैं, आप लोगों से लिखा हुआ है जीरो ट्रिपल वन जीरो। अब इसका वंस कॉम्प्लीमेंट करोगे तो कितना आएगा, one zero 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 and one. समझ में आ गया, one zero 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 and one. जहां जहां जीरो दिख रहा था वहां वहां वन कर दिया, जहां जहां वन दिख रहा था वहां वहां जीरो कर दिया। अब आप इसमें कर दीजिए एक ऐड, और एक ऐड करोगे तो ये हो जाएगा आपका टूज कॉम्प्लीमेंट। किसी भी नंबर का टूज कॉम्प्लीमेंट अगर मुझे करना है तो मुझे क्या करना पड़ता है, उसके वंस कॉम्प्लीमेंट में एक ऐड करना होता है। ये एक Binary वाला वन है, तो वन और वन होता है आप लोगों का one zero. Basically one in binary and one in binary, मतलब एक और एक ऐड होके हो जाता है दो, और दो को अगर मैं बोलूं कैसे लिखते हो Binary में तो वन जीरो लिखते हैं, ठीक है जी। तो आप लोगों का ये हो गया वन एंड जीरो वन हो जाएगा, ये जीरो ये जीरो और ये वन, यानी कि ये जो नंबर आया है ना ये आप लोगों का माइनस फोर्टीन आया है, यानी कितना आया है वन डबल जीरो वन जीरो। ये जो आंसर आया है ये है आप लोगों का माइनस फोर्टीन। देखो माइनस है इसीलिए इसके प्रीफिक्स के अंदर वन आया है। अच्छा, यहाँ पर कुछ बच्चों का ये डाउट होगा कि हमको कैसे पता मैम कि ऐड करने के बाद क्या आएगा, ये आएगा। तो सिंपल सी चीज है, देखो मैं आपको ये भी लिख कर दे देती हूँ। बेसिकली आप लोग मुझे एक बात बताइएगा, जब हम दो नंबर्स को ऐड करने वाले हैं तो Binary में वन प्लस वन होने वाला है। ये Binary एडिशन बता रही हूँ आपको, आपको सिर्फ दो तीन वैल्यू ही पता रखनी है। वन प्लस जीरो कितना होता है, या फिर जिसको जीरो प्लस वन भी बोल सकते हो, या फिर one plus one plus one, तीन बार वन आ जाए तो क्या करें भाई? कभी कभी तीन बार वन भी तो आ सकता है। देखो दो तो वन वन ऐड कर दो और एक कैरी में चल रहा हो तो क्या करेंगे, तो हम आपको बता देते हैं। देखो वन प्लस वन होता है वन जीरो, ये होता है आपका वन और ये होता है आपका वन वन।
बस इतना आप याद रख लीजिए, बाकी आपको कुछ याद रखने की जरूरत नहीं। ऑल्दो मैं ये भी प्रूव कर सकती हूँ, बट स्टिल आपके पेपर में इतना काम नहीं आएगा। यूजुअली आप लोगों का ये और यही काम आएगा। फिर भी उम्मीद करती हूँ कि आपको टूस कॉम्प्लीमेंट निकालना आ गया होगा, और अगर आ गया है तो अभी मैंने आपको 39 का करके दिखाया था, आप मुझे माइनस थर्टी नाइन का करके कमेंट सेक्शन में बताइएगा, जरूर चेक करूंगी और जिसने भी सही किया होगा उसको मैं हार्ट जरूर देने वाली हूँ। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये चीज समझ में आई होगी कि किस तरीके से आप नंबर सिस्टम को पढ़ सकते हो, अच्छे से कन्वर्जन कर सकते हो। देखो एक क्वेश्चन तो तय है नंबर सिस्टम का 2021 में भी आया था और आप लोगों के इस एग्जाम में भी आ सकता है। किस तरीके से आता है क्वेश्चन, तीन तरीके से कैसे सॉल्व करना है वो बताने की कोशिश यहाँ पर लगी है। उम्मीद करती हूँ कि समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई डाउट रहता है तो जरूर बताइएगा, बट इस वीडियो को जरूर देखिएगा दो तीन बारी, आप लोगों को अपने आप ये ट्रिक समझ में आ जाएगी। आज के लिए बस इतना ही गाइस। उम्मीद करती हूँ कि ये सारी ट्रिक वीडियोस पेपर वन की काम आ रही होंगी, और बिल्कुल जानती हूँ पेपर टू वाले बच्चे बहुत वेट कर रहे हैं, तो वेट करते रहिए, बिकॉज, आ, मैं बहुत जल्दी पेपर टू पर भी आ जाऊंगी, ठीक है। अभी थोड़ा समय की कमी की वजह से नहीं हो पा रहा है, धीरे धीरे करके सारा कंटेंट आपके लिए आएगा, बट डेफिनेटली आने वाला है। तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा अगर अच्छा लगता है, इन्फॉर्मेटिव लगता है। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you so much, bye bye and take care.